योनो SBI से QR code scan करके payment कैसे करते हैं, चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले योनो SBI को open करेंगे, योनो SBI के login screen पे आपको scan and pay का option मिल जाएगा, आप चाहें तो यही से इसका direct इस्तिमाल कर सकते हैं, scan and pay का इस्तिमाल करने के लिए आपको योनो SBI में UPI registration को complete करना होगा, अगर आपने already UPI registration कर चुके हैं, तो आप अपने existing UPI profile को retribe कर सकते हैं, पुना प्राप्त कर सकते हैं, scan and pay पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आजाएगा create a retribe UPI profile, यहाँ से आप UPI ID को create भी कर सकते हैं, और अपने UPI profile को retribe भी कर सकते हैं, इस पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पे M pin इंटर करेंगे, और यहाँ से sim चूज कर लेंगे, एक बार अपने UPI profile को verify कर लेंगे, यहाँ से account number को select कर लेंगे, और इसको next कर लेंगे, और यहाँ पे UPI pin इंटर करेंगे, और यहाँ पे आजाएगा, you have successfully verified UPI pin, इसको ok कर लेंगे, अगर आप चाहें तो scan qr पे क्लिक करके, आप qr code को scan कर लेंगे, यहाँ फिर हम इसको back कर लेते हैं, scan and pay का direct इस्तेमाल करने के लिए, scan and pay पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पे अपना mpin इंटर करेंगे, आपको जिस qr code पे payment करना है, उसको scan कर लेंगे, हमारे पास एक qr code है, हम उसको scan कर लेते हैं, जिसका qr code रहेगा, यहाँ पे उसका name आ जाएगा, और उसकी UPI ID आ जाएगा, यहाँ पे amount इंटर करेंगे, और नीचे next पे क्लिक करेंगे, और पे पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पे UPI पी ने इंटर करेंगे, और यहाँ पे आ जाएगा, congratulations, successfully transferred, अब आपका money जो है, successfully transfer हो गया है, दोस्तों इस तरह से आप यहनों SBI से किसी को भी QR code scan करके payment कर सकते हैं, दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, comment करिए, और साथी सा चैनल को subscribe कर लिजिए, thanks for watching.